हालो डियर स्टूडिंस पहला पार्ट आपने कर लिया है आए अब हम सेकंड पार्ट की तरह आगे बढ़ते हैं आईए सब पार्ट टू के इस पहले question को देखते हैं जल्दी से यहाँ पर 3 प्लस sign x upon 1 प्लस sign x यह direct question तो लग भी नहीं रहा है substitution का जो पहला thought आप लेकर आओगे वो यह होगा कि आप 3 को यह break कर लेना 2 प्लस 1 के अंदर और 1 को यहाँ group कर देना क्या आप भी ऐसा ही कुछ सोच रहे थे और मैं फिर से बता दूँ the best way is to stop the video, pass the video, try to solve on your own और अगर नहीं हो रहा तो हम यहाँ पर आपके साथ कर ही रहे हैं ध्य यह देखे, एक पार्ट कट गया, इसका integration, second वाले पार्ट का integration, x आने वाला है, first का क्या करें तो इसको लेकर मैंने playlist के अंदर integration indefinite की playlist के अंदर बढ़ा अच्छे से explain करा हुआ है कि अगर यहाँ cost होता तो क्या करते हैं और अगर यहाँ उपर root होता तो क्या करते हैं लेकिन अभी as it is यहाँ one upon one plus sine x है तो the best way is कि हम उसे rationalize कर दें यानि one upon one plus sine x और यहाँ multiply divide कर रहे है one minus sine x से उपर नीचे हाला कि second part जो है वो हो चुका है यानि इसका integration है x plus और इसका constant है c1 तो ध्यान से देखे अगर आपको समझ में आ गया है question तो आप दूसरे question की तरब भी बढ़ सकते हैं और नहीं तो यहाँ पूरा question अब हम solve कर रहे हैं ध्यान से देखे नीचे one minus sine square x आ और साथ में यहाँ x plus c1 लिखना पड़ेगा denominator cos square और आप देखे अब further जो है वो break हो जाएगा cos square b और यहाँ हमें देखेगा 2 dx upon cos square x minus 2 यह देखे minus 2 यह 2 दोनों से multiply हो रहा है तो यह हो जाएगा sin x over cos square x और जो pending part है वो हम वापस से लिख रहे है इसको उपर लेगा है secant square x थाकि direct integration बन सके है same way यहाँ पर भी हो गया tan x into secant x यानि sec x और यह आ गया यहाँ पर integration हो गया 2 times of tan x minus 2 times of sec x plus इसका constant आ गया c2 plus x plus c1 आप चाहें तो इस constant को नया constant लिख सकता है two common ले सकता है और यह answer आपको इस तरह से दिखाई दे गया वे और c is c1 plus c2 आईए दूसरे question की तरह बढ़ते हैं यह रहा part 2 का दूसरा question यानि series का 7th question यहाँ है sin 4x upon sin 2x क्या करिएगा क्या sin 2 theta का formula लगाते हुए 4 को भी 2 में break कर दिया जाए ताकि इसको solve कर सके yes यही एक ठीक अप्रोच होने वाली है using the concept of sin 2 theta which is 2 sin theta cos theta तो हम इसको break करने वाले हैं बच्चो 2 times of 4x का half हो जाएगा 2 sin 2x cos 2x upon sin 2x और respect है x की यह देखिए कट गया बहुत simple सा question mcq form में भी हो सकता था तब यह पूरी presentation देने की ज़रत नहीं है मैं बार बार बोलता हूँ तो answer आ गया है sin 2x plus c तीसरे question आज के तीसरे question या नहीं यहाँ series के 8th question पर चलते हैं अरे भाई यह क्या है यह क्या है यह तो उपर derivative दिखाई दे रहा है x to the power e का लेकिन ex का derivative तो e होता है लेकिन e common भी यह आ जा सकता है तो देखिए question तो हो गया solve कैसे त्यान से देखिए plus के साथ भी आ सकता है question whole square के साथ भी आ सकता है यहाँ पे भी plus हो सकता है तो बहुत सारी variation यहां इस question की हमें देख सकती है इस question को कर लेने पर हमारे को वो सारा concept जो है वो समझ में आ जाएगा लगातार बने रही है इस series के साथ इस channel के साथ चैनल को अगर अभी तक subscribe नहीं करा है तो subscribe कर लीजे bell icon press कर लीजे क्योंकि यहाँ पर हम education से related hardcore questions को solve करते हुए concepts को solve करते हुए हम लोग motivation पर भी बहुत सारे lectures लेकर आते रहते हैं अब मैं denominator को put x to the power e minus e to the power x equals to t chain rule लगाते हुए देखे e आगे आगया x to the power e minus 1 और e x का derivative आगया e x dx is equal to dt अब देखे यहाँ से अगर मैं e common ले लूँ यहाँ से देखे दोबारा से देख लीजे अगर मैं यहाँ से e common ले लेता हूँ तो पहले पार्ट में तो कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन दूसरे पार्ट में क्योंकि e मैंने common लिया है तो वो power subtract हो जाएगी और यही हमें चाहिए ध्यान से देखे अब मैं क्या कर सकता हूँ e से multiply divide कर सकता हूँ या इस e को नीचे ले जा सकता हूँ जिससे की यह पूरी term x to the power e minus 1 minus e to the power x minus 1 dx is equal to dt over e कई बर बच्चे बोलते हैं कि sir कुछ questions बहुत tough होते हैं कुछ questions अचानक से असान हो जाते हैं तो बच्चो यह तो series है और हमें तो हर तरह के बच्चे को यहाँ पर cater करना है उससे बात करने है उसको समझना है उसको uplift करना है इसलिए हर तरह के questions यहाँ पर available है चाहे वो MIT से related हो या advanced level हो या वो CUT और CBSE के कुछ basic questions हो तो यह पूरा term बन गया है अब ध्यान से देखे यह और यह मिलाकर बन गया है dt upon e और denominator जो है वो है t so 1 by e log mod the denominator और देखे denominator के value क्या है अब आपको यह concept जो है वो समझ में आ गया होगा आईए अब हम series में आगे बढ़ते होए यह रहा question number 9 आज का fourth question देख कर ही समझ में आ गया क्योंकि मैंने last lecture में बोला था कि angle को तो linear होना चाहिए और जैसे ही जब आप इसको देख रहे हैं कि linear होना चाहिए उसी वक्त आपको यहाँ पर angle का product rule जो है वो उपर दिखाई दे रहा है तो आप क्या करेंगे प्लीज मुझे question मत लिखने दीजे मैं directly यहाँ t put कर रहा हूं और यहाँ product rule लगा रहा हूं x as it is ex का derivative ex plus ex as it is x का derivative 1 और यहाँ dx is equal to dt हो गया पूरे का पूरा numerator dt में convert हो गया है dt upon cos square t integration आपको मालो मैं क्योंकि थोड़ी दिर पहले question का part था यह answer आ गया है tan t plus c और हाँ आपको x में लाना जरूरी है यह देखिए ध्यान से हो गया question हमारे पास यह tan of x ex plus c आईए आगे बढ़ते हैं आज के आखरी question fast questions की series में यह part 2 था बचो अगर आपको किसी भी तरह के किसी भी topic सब topic या chapter में अगर किसी भी चीज़ की जरूरत है किसी support की जरूरत है कुछ lectures की जरूरत है किसी counselor की जरूरत है तो यहाँ पर एक number लगातार reflect करता रहता है या description box में भी वो number है आप हमें call करिए हम आप से बात करेंगे यह question है इस पर अलग से मैंने एक video भी बनाया हुआ है जिसमें जितनी भी possibilities होती है इस question को solve करने की वो सब possibilities यहाँ मैंने रग दी है लेकिन एक method से हम यहाँ इसको solve करते हैं और वो method क्या है root tan x से मैं multiply divide कर रहा हूँ क्यों जब भी sine, cos और tan देखें तो आप समझें कि किसी तरह से secant square का concept लाना है तो अगर, मतला ऐसा तो नहीं है न कि बे वज़ा मैं इसको multiply divide कर रहा हूँ यह concept है कि मुझे किसी तरह से secant square का logic लेकर आना है यह देखें, root tan, root tan क्या हो जाएगा tan और यह हो गया sin into cos denominator में और यह हो गया 1 upon under root of tan x अब हम क्या करते हैं, tan को भी break कर लेते हैं sin or cos के अंदर, sin x upon cos 6 into 1 upon sin x into cos 6 into 1 upon root of tan x into dx द्याँ से देखें, अब sin से sin cancel cos into cos क्या होगे, 1 by cos square x यह देखें, इस तरह से हम लोग बात कर रहे हैं और अब हो गया, question तो हो गया tan x को t put कर सकता है, उपर derivative आ रहा है तो अब यहाँ हम थोड़ी सी upliftment की बात करते हैं जिन बच्चों को लगता है कि वो tan x को t put करकर answer ले आएंगे या इतनी knowledge तो उनके पास है अब देखो हम क्या कर रहे हैं हम under root of tan x को t put कर रहे हैं यानि tan x को t square put कर रहे हैं देखे देखे देखे, अगर यह cube root होता तो आप t cube put करते हैं और यह tan x का derivative है क्या है, secant square x dx is equal to 2t dt यानि यह पूरे के पूरी term t नीचे और यह पूरे के पूरी term 2t dt अब आपको क्या t और d भी cancel हो गया यह तो सिरफ 1 times of dt रहागया तो yes, इसका integration हो जाएगा 2t plus c और t एक positive root के साथ हमें सामने दिख रहा है 2 times of root tan x plus c हो गया बच्चों तो जल्दी से हमने यहां क्योंकि exams हो सकता है आपके चल रहे हो या practice कर रहे हो तो इस बीच अगर कुछ 5-10 minutes का यह concept आप समझते हैं तो उससे आपकी energy जो है वो और अच्छी हो जाती है इंतजार कीजिए अब indefinite integration और definite integration के past questions का third part आने वाला है हम usually इसको Monday या Friday को post करा करते हैं देख लीजिए इसको अच्छे से और इस channel के बारे में अपने दोस्तों को जरूर बताईएगा बच्चों पढ़ते रहिए और आगे बढ़ते रहिए